बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का स्पोर्ट्स तक में। IPL 2024 की शुरुआत में कुछ ही दिन बचे हैं, खबरें सामने आ रही है कि दिनेश कार्तिक का ये आखिरी आईपीएल सीजन हो सकता है। ऐसे में सवाल ये है कि दिनेश कार्तिक का तो ठीक है, चलो ये आखिरी आईपीएल सीजन हो सकता है, लेकिन कुछ और भारतीय खिलाड़ी ऐसे हैं जो इस लीग को आखिरी बार खेलते हुए नजर आएंगे, यानी कि IPL 2025 में नजर नहीं आएंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं दिनेश कार्तिक की। दिनेश कार्तिक पिछले सीजन RCB के लिए अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाए थे। अगर आप उनके पिछले सीजन का प्रदर्शन देखें तो उन्होंने बेहद कम रन बनाए थे, औसत दर्जे का परफॉर्मेंस रहा था। तेरह मैच खेले थे, एक सौ चालीस रन बनाए, एवरेज ग्यारह दशमलव छः सात का, स्ट्राइक रेट एक सौ चौंतीस दशमलव छः दो की। तो दिनेश कार्तिक का प्रदर्शन पिछले सीजन बेहद औसत दर्जे का रहा था। अब सवाल यह है कि दिनेश कार्तिक इस सीजन आईपीएल में RCB के लिए कैसा परफॉर्म करके दिखाते हैं। तो ये सीज़न उनका आखिरी आईपीएल सीज़न हो सकता है। अगले सीज़न में भी मेगा ऑक्शन हो तो क्या पता वहाँ पर RCB इनको रिलीज़ कर दे और फिर उसके बाद कोई टीम इन पर बोली ना लगाए। हालांकि खुद भी दिनेश कार्तिक आपको अब कमेंट्री में ज़्यादा दिखाई देंगे, तो शायद वो खुद भी ऐलान कर सकते हैं आईपीएल से रिटायरमेंट का। तो अब बात करते हैं दूसरे खिलाड़ी की। दूसरे खिलाड़ी हैं महेंद्र सिंह धोनी। दिग्गज खिलाड़ी महेंद्र सिंह धोनी के बारे में आप हर साल यही बात करते हैं कि भाई ये उनका आखिरी सीज़न होगा या आगे और खेलते हुए नजर आएंगे, लेकिन महेंद्र सिंह धोनी हर सीज़न ज़्यादा फिट हो जाते हैं, ज़्यादा अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं और कप्तान के तौर पर तो वो पांच बार चेन्नई को चैंपियन बना चुके हैं। महेंद्र सिंह धोनी का अगर हम पिछला सीज़न देखें एज अ बैटर तो उनका सीज़न अच्छा रहा था। सोलह मैच में एक सौ चार रन बनाए, एवरेज छब्बीस का, स्ट्राइक रेट एक सौ बयासी दशमलव चार छः का। तो MS Dhoni का आप परफॉर्मेंस देख सकते हैं, ज़बरदस्त बैटर के तौर पर परफॉर्मेंस रहा था। और अभी ज़रूर ये बात हो रही है कि IPL 2024 शायद वो आखिरी बार आईपीएल में नज़र आए, लेकिन कोई भरोसा नहीं है कि आपको महेंद्र सिंह धोनी आगे भी खेलते हुए नज़र आ सकते हैं। तो महेंद्र सिंह धोनी की फिटनेस बढ़िया नज़र आ रही है, बैटिंग वो अच्छी कर रहे हैं और इस सीज़न वो चेन्नई को फिर से चैंपियन बनाने के लिए तैयार है। तो महेंद्र सिंह धोनी एक ऐसे खिलाड़ी हो गए। अब बात कर लेते हैं एक और खिलाड़ी की और वो हैं रिद्धिमान साहा। अब रिद्धिमान साहा गुजरात के लिए पिछले सीज़न बड़े अच्छे टच में नजर आए, गुजरात ने उन्हें ओपन करने का मौका दिया। अगर आप परफॉर्मेंस की बात करें तो गुजरात के लिए ओपन करते हुए उन्होंने अच्छे रन बनाए, सत्रह मैच में तीन सौ इकहत्तर रन बना दिए थे, तेईस दशमलव एक नौ का औसत, स्ट्राइक रेट एक सौ उनतीस दशमलव दो सात की। तो क्या रिद्धिमान साहा के लिए आखिरी आईपीएल सीजन हो सकता है नहीं, ये तो वक्त बताएगा, क्योंकि इस साल भी उन्हें अपना परफॉर्मेंस ऐसा ही रखना होगा और देखना होगा कि गुजरात की टीम उन्हें कैसे यूटिलाइज करती है। एक और खिलाड़ी के बारे में बात कर लेते हैं और वो खिलाड़ी ईशांत शर्मा। इनकी भी उम्र अब ज़्यादा हो रही है। पिछले आईपीएल सीजन की बात करें तो इनका प्रदर्शन ठीक ठाक रहा था, कुछ मैचों में मौका मिला था और बहुत बेहतरीन प्रदर्शन नहीं कहेंगे। अगर आप उनके पिछले सीजन के परफॉर्मेंस पर नजर डालें तो आठ मैच में दस विकेट निकाल लिए थे, बीस दशमलव छः का औसत और इकोनॉमी आठ दशमलव दो चार की, तो ठीक ठाक प्रदर्शन रहा था। अब इस सीजन क्या उनको प्लेइंग इलेवन में मौका मिलेगा या नहीं, और देखना दिलचस्प होगा कि क्या वो इस सीजन को अलविदा कहेंगे, इस बार कहेंगे कि अब आईपीएल नहीं खेलना क्योंकि इंडियन टीम के लिए वो नहीं खेल रहे हैं। ऑफिशियली अभी रिटायरमेंट का ऐलान नहीं किया इंटरनेशनल क्रिकेट से, लेकिन वो अब वहां पर भी आपको दिखाई नहीं दे रहे हैं। और इसके साथ ही आईपीएल में क्या दिल्ली उन्हें प्लेइंग इलेवन में लगातार मौके देगी या नहीं, ये देखना होगा, क्योंकि दिल्ली के पास अगर आप बात करेंगे तो अच्छे तेज गेंदबाज है, विदेशी भी और देसी भी। और एक और खिलाड़ी के बारे में बात कर लेते हैं, नाम है अमित मिश्रा, लखनऊ टीम का हिस्सा है। अमित मिश्रा भी लंबे समय से इंटरनेशनल क्रिकेट नहीं खेल रहे हैं। अगर हम उनके प्रदर्शन की बात करें पिछले सीजन, तो उन्होंने सात मैच में सात विकेट लिए हैं, इक्कीस दशमलव दो नौ का औसत, इकोनॉमी सात दशमलव आठ चार की, तो ठीक ठाक प्रदर्शन कहेंगे। लेकिन बात वही है कि अगले सीजन जब मेगा ऑक्शन होगा तो क्या अमित मिश्रा को कोई टीम खरीदेगी, लखनऊ की टीम शायद उन्हें वहां रिलीज कर देगी, तो हो सकता है कि ये भी उनका आखिरी आईपीएल सीजन हो। तो ये पांच खिलाड़ी ऐसे हैं जिनका ये आखिरी आईपीएल सीजन हो सकता है। लेकिन महेंद्र सिंह धोनी के बारे में फिर वही कहेंगे कि महेंद्र सिंह धोनी ही खुद जानते हैं कि उन्हें क्या करना है, बाकी सब तो बस अंदाज़ा लगाते रहते हैं। तो महेंद्र सिंह धोनी को छोड़ दे तो इन चार खिलाड़ियों के ऊपर हर किसी की नज़र रहेगी। बाकी रिद्धिमान साहा, उनको गुजरात किस तरीके से यूटिलाइज करेगी और वहाँ पर रिद्धिमान साहा खुद कैसा प्रदर्शन करके दिखाते हैं, ये देखना दिलचस्प होगा। तो आपको क्या लगता है इनमें से कौन सा खिलाड़ी आ नजर आएगा? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। वीडियो पसंद आया हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन की घंटी जरूर बजा दीजिए। वीडियो अगर आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो जरूर कर लीजिए।